हर बच्चे का सपना होता है कि या तो वो JEE मेंस में या फिर जितने भी एंट्रेंस एग्जाम है उनमें अच्छा स्कोर करे, या फिर बोर्ड्स में अपने स्कूल लेवल के एग्जाम्स में अच्छा स्कोर करे। तो उसके बेसिस पे मैंने आपको दो वीडियो दी थी चैप्टर फर्स्ट की Physical World की, और आज जो हम कवर करेंगे, आज हम एनसीईआरटी सीबीएसई जितने भी आपके एग्जाम्स हैं प्लस जितने भी एमसीक्यू बेस्ड एंट्रेंस एग्जाम होता है उनमें आने वाले क्वेश्चंस, आप जानते हो सीबीएसई में भी और आपके एंट्रेंस में भी, दोनों में ही MCQ questions बहुत आते हैं। और जो आपको Physical World वाला चैप्टर है ये जाना ही जाता है MCQ questions के लिए, तो ये हम कवर करेंगे, पहला पॉइंट। दूसरा, हम लोग ये देखेंगे कि कैसे किसी टॉपिक को जो आपने पढ़ा है, जो मैंने आपको टॉपिक पहले पढ़ा है, उनको लिंक करके क्वेश्चंस कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। मतलब आप एक टॉपिक पढ़ते हो, पर मेन क्या होता है बच्चों, टॉपिक तो पढ़ लेते हैं पर कैसे उससे एक क्वेश्चन पूछा गया है, मतलब उससे क्वेश्चन कैसे पूछा गया है वो नहीं पता कर पाते। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या, आप बीच बीच में जैसे एक एक क्वेश्चन होंगे तो मेरी आपको बीच में टिप्स और कुछ मैं आपको स्पेसिफिक मेथड्स दूंगा जिससे आप एक MCQ क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करते हैं वो भी आपको पता लगेगा। तो आप बहुत इंपॉर्टेंटली बहुत अच्छे से पूरी वीडियो को एकदम ध्यान से एक एक चीज को सुनते जाएं। जितना आपकी लिसनिंग पावर अच्छी होगी उतनी ही ज्यादा आपकी थिंकिंग और आपकी मेंटल एबिलिटीज बढ़ती हैं। तो चलो स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट। तो बच्चों आज हम लोग 20 क्वेश्चन लेने वाले हैं। ये 20 क्वेश्चन मैंने निकाले हैं आपके जितने भी पास्ट ईयर क्वेश्चन आपके सीबीएसई में पूछे गए हैं, जितने आपके एंट्रेंस एग्जाम में फ्रीक्वेंटली बार बार पूछे गए हैं, वो ये 20 क्वेश्चन है। और इसके अंदर आप ये भी जानोगे कि कैसे एक पैटर्न क्या होता है सॉल्व करने का। तो वन बाय वन आपके स्क्रीन पे सारे क्वेश्चन आते जाएंगे, उसका हम आंसर भी नोट करते जाएंगे कि आंसर क्या है। और आप बेसिकली ये ध्यान दो कि क्वेश्चन को कैसे समझते हैं। क्वेश्चन तो आप पढ़ लेते हो पर उसको समझते कैसे और उसको करते कैसे, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। क्लियर है? तो स्टार्ट करते हैं हम पहले क्वेश्चन से। मैंने आपको जो इससे पहले वीडियो दी थी उसके अंदर आपको मेन थ्रस्ट के बारे में बताया था। चलो एक बार क्वेश्चन देखते हैं और देखते हैं उसके ऊपर उस टॉपिक से एक पर्टिकुलर क्वेश्चन किस तरीके का आ रखा है। क्वेश्चन है, main thrust in physics is made on, main thrust in the physics is made on, first option आपका experiment, second option observation, third option unification, fourth option unification and reduction. तो आपके चार ऑप्शन दिया है, बोला है कि जो मेन थ्रस्ट है फिजिक्स का वो किसके ऊपर बना। सबसे पहले आपको बोला गया ऑब्जर्वेशन, एक्सपेरिमेंट, यूनिफिकेशन, एक चीज, और एक है रिडक्शन। अब देखो नाम तो मैंने आपको बता दिए, और इन्हें फिजिक्स कहती क्या है? इन्हें फिजिक्स कहती है कि ये हमारे मेन थ्रस्ट हैं, एंड यूनिफिकेशन एंड रिडक्शन। तो चार ऑप्शन किस तरीके से दिए हैं, experiment, observation, unification and unification and reduction. तो अब जो आपके चार ऑप्शन है उन पर आप अगर हम वन बाय वन ऑब्जर्व करें, क्या एक्सपेरिमेंट से फिजिक्स का मेन थ्रस्ट बना? नहीं, नहीं, फिजिक्स का मेन थ्रस्ट ये नहीं है एक्सपेरिमेंट करना सिर्फ, वो तो साइंटिफिक मेथड होता है एक्सपेरिमेंट करना, ऑब्जर्वेशन करना साइंटिफिक मेथड का पहला पॉइंट होता है। नहीं, यूनिफिकेशन सिर्फ यूनिफिकेशन आप बोल सकते हो कि फिजिक्स का मेन थ्रस्ट कहीं ना कहीं होता है, पर यूनिफिकेशन एंड रिडक्शन दोनों फिजिक्स का मेन थ्रस्ट होता है। तो पहले आपका जो क्वेश्चन है उसका आंसर है फोर्थ, आपका फोर्थ। इसी तरीके से अब सेकंड क्वेश्चन पे आते हैं, deriving the properties of bigger complex system, deriving the properties of bigger complex system from the properties and interaction of its constituent similar parts is. तो कहते हैं डिराइविंग करना मतलब बड़ी चीजों से बहुत छोटी चीजों को आपको डिराइव करने के लिए सिंपल पार्ट्स का यूज करना। बड़ी चीजों को अगर आपको डिराइव करना है, बड़ी चीजों को अगर आपको क्या बोलते हैं ढूंढना है, मतलब बड़ी चीजें कैसे वर्क करती है ये आपको जानना है, तो क्या उसके लिए हमें सिंपल पार्ट्स में उसे पढ़ना चाहिए? अब ये इसके चार ऑप्शन क्या है? चार ऑप्शन है यूनिफिकेशन, रिडक्शन, लॉ या फैक्ट। ये जो आपको पूरा स्टेटमेंट दिया है एक, आपको बोला गया है क्या ये यूनिफिकेशन है, क्या ये रिडक्शन है, क्या ये एक लॉ है, क्या ये फैक्ट है। क्या बड़ी चीजों को आपको बनाने के लिए छोटे पार्ट्स की जरूरत पड़ती है? तो मैं आपको बता दूं इसके अंदर इसका आंसर क्या होने वाला है। आपने रिडक्शन और यूनिफिकेशन पढ़ा था, तो रिडक्शन का मतलब यही था कि बड़ी चीजों को पढ़ने के लिए छोटे मेथड्स का यूज करना, तो इसका आंसर आपका रिडक्शन होगा। यूनिफिकेशन नहीं, फैक्ट नहीं, लॉ नहीं। फैक्ट तो प्रूव चीज होती है, तो याद रखना कि इसका आंसर हुआ रिडक्शन। आपका माइंड यहां पर दो तरीके से, या तो आपको याद होगा कि इसकी डेफिनेशन क्या है, नहीं तो आप ये देखो कि हम बड़ी चीज को पढ़ने के लिए छोटे-छोटे पार्ट्स का यूज करते हैं, वो रिडक्शन हुआ, तो रिडक्शन इसका सही आंसर है। थर्ड इसी टाइप की एक स्टेटमेंट है, तो थर्ड आप देखते हैं, explaining diverse physical phenomena in terms of a few concepts and laws is. Explaining diverse physical phenomena in terms of a few concepts and laws is. तो मतलब आपको ये पूरी एक स्टेटमेंट दी है कि बहुत ज्यादा फिनोमिनास को, बहुत ज्यादा जो फिनोमिनास होते हैं उनको कौन सा ऐसा पार्ट है फिजिक्स का जो उनको क्या करता है, एक ही कॉन्सेप्ट में डालता है, एक ही फ्यू कॉन्सेप्ट में उसे कवर करता है। तो इसके चार ऑप्शन, फिर से रिडक्शन दिया है आपको, यूनिफिकेशन दिया है, लॉ दिया है या फैक्ट दिया है। देखो रिडक्शन अब ये नहीं है, रिडक्शन का तो मतलब था कि कॉम्प्लेक्स स्टडीज को सिंपल पार्ट में पढ़ना, बट यूनिफिकेशन यही करता है कि ज़्यादा बहुत सारे जो डाइवर्स डाइवर्स फिनोमिना है, मैंने आपको एक एग्जांपल इसका दिया था इस वीडियो में जिसके अंदर मैंने बताया था कि आप ग्रेविटेशन के इतने सारे होते हैं पार्ट्स, पर उनको सब में लाके हम यूनिफाई कर देते हैं, और इसका सही आंसर है यूनिफिकेशन।
देखो सर, ये मान लो अर्थ है, इसके अराउंड ऐसे सैटेलाइट मोशन कर रही।
तो सेकेंड आपका जो था उसका आपका आंसर था दैट्स कॉल्ड रिडक्शन सेकंड, और इस बार जो आपका आंसर है वो है यूनिफिकेशन। ठीक है, अब अगर आप दोनों ध्यान से एक बार रिवाइंड करके देखें तो दोनों में जो ऑप्शंस दे रखे थे वो कुछ इस तरीके से दे रखे थे। पहले वाले इनमें unification first part, second part आपका रिडक्शन। इस वाले में पहला रिडक्शन, दूसरा यूनिफिकेशन। कुछ बच्चे क्या करते हैं, अल्टरनेटिव मार्किंग करते हैं, वन टू वन टू, तो ऐसा नहीं होता बच्चों। आप अगर ध्यान से देखो तो पहले वाले में आपको यूनिफिकेशन और रिडक्शन नीचे दिया था, इस बार रिडक्शन ऊपर और यूनिफिकेशन दिया था, तो दो लगातार सेकंड सेकंड भी मतलब बी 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 आंसर हो सकते हैं। अब आते हैं हम फोर्थ पे। मैंने आपको स्कोप ऑफ फिजिक्स पढ़ाए थे, उसके ऊपर अब टॉपिक पे क्वेश्चन है, यूनिफिकेशन और रिडक्शन पे आपने देखे क्वेश्चन। अब आते हैं स्कोप ऑफ फिजिक्स पे। तो स्कोप ऑफ फिजिक्स पे आपने पढ़े थे तीन नाम, एक आपने मैक्रोस्कोपिक पढ़ा था, एक आपने मेसोस्कोपिक पढ़ा था और एक आपने माइक्रोस्कोपिक पढ़ा था। मैक्रो, मेसो और माइक्रो। मेसो उन दोनों के बीच का था, ठीक है, माइक्रो बहुत छोटों के लिए और मेसो बहुत बड़ी चीजों के लिए। तो बोला हुआ है in mesoscopic physics we deal with, in mesoscopic physics we deal with, एक आपको इनकम्प्लीट एक लाइन दी रखी, दे रखी है कि मेसोस्कोपिक फिजिक्स किसके साथ डील करती है। फिनोमिनास एट लेबोरेटरी, जो भी फिनोमिनास लेबोरेटरी में होते हैं उनसे, mesoscopic phenomenas itself deal with molecular, molecular phenomenas, मतलब मेसोस्कोपिक फिजिक्स पहला तो लेबोरेटरी में, फिर मॉलिक्यूलर फिनोमिनास जो छोटे मॉलिक्यूल लेवल तक के फिनोमिनास होते हैं उनसे डील करती है। थर्ड ऑप्शन न्यूक्लियर फिनोमिनास, तो पहला आपको लेबोरेटरी वाला ऑप्शन है, जितने भी फिनोमिना लैब्स में होते हैं मॉलिक्यूलर फिनोमिनास या न्यूक्लियर फिनोमिनास। और चौथा ऑप्शन बड़ा ही जबरदस्त है, फ्यू, फ्यू टेंस और हंड्रेड्स ऑफ एटम्स, फ्यू टेंस और हंड्रेड्स ऑफ एटम। तो मैंने आपको बताया था ना ही एक छोटे मॉलिक्यूल में लगती है, छोटे मॉलिक्यूल में तो माइक्रोस्कोपिक फिजिक्स लगती है, लैब वेब में जो बड़ी चीजें होती है उनमें मैक्रोस्कोपिक फिजिक्स लगती है। तो मेसोस्कोपिक फिजिक्स आपकी लगती है किसके अंदर, समटाइम्स किसके अंदर आपकी लगती है, फ्यू टेंस और हंड्रेड्स ऑफ एटम। तो इसका आंसर आपका है फोर्थ।
आई होप आपको ये वाला पार्ट क्लियर हुआ। अब आते हैं हम लोग फिफ्थ आपका पार्ट पे। The scope of physics covers, the scope of physics cover, ये चार ऑप्शन आप ध्यान से देखो। The scope of physics first option, second option, third option और फोर्थ ऑप्शन आपके सामने आ, आ रखा है कि जो स्कोप ऑफ फिजिक्स है, ठीक है, वो किस किस से आपकी डील करती है। तो स्कोप ऑफ फिजिक्स आपकी पहला ten to the power minus fourteen metre range to ten की पावर twenty six metre range length तक, टेन की power minus twenty two second to ten की पावर एटीन सेकेंड रेंज तक, या टेन की पावर माइनस थर्टी टू टेन की पावर फिफ्टी फाइव के जी रेंज मास तक, या ऑल ऑफ दीज। तो मैं आपको बता दूं कि इसका आंसर आपका है फोर्थ, ऑल ऑफ दीज। इसका भी हमने लास्ट वीडियो में जिक्र किया था कि किस किस रेंज के बीच में आ सकता है, और ये वही आपका उसके ऊपर बेस्ड क्वेश्चन था। अब आते हैं फिफ्थ, ये आता है क्लासिकल फिजिक्स के बारे में पूछा है। इन्होंने पूछा है classical physics deal with, classical physics किसके साथ डील करती है? पहला मैक्रोस्कोपिक, दूसरा मेसोस्कोपिक, तीसरा माइक्रोस्कोपिक और चौथा समटाइम मेसोस्कोपिक समटाइम माइक्रोस्कोपिक। तो आपकी क्लासिकल फिजिक्स किस किस से डील करती है? मैक्रो के साथ, मेसो के साथ, माइक्रो के साथ, या समटाइम मेसो और माइक्रो। तो मैं आपको बता दूं माइक्रो और मेसो के साथ कभी डील नहीं करती। तो इसके तीन ऑप्शन तो बिल्कुल चले गए। फोर्थ ऑप्शन जिसमें मेसो और माइक्रो दोनों बोला है, जिसमें माइक्रो बोला है वो भी चला गया और मेसोस्कोपिक भी आपके चला गया। तो सिर्फ एक ऑप्शन बचता है मैक्रोस्कोपिक फिजिक्स। तो आपका फिफ्थ जो है उसके अंदर आप ये जानोगे, सॉरी जो आपका सिक्स क्वेश्चन है उसका जो आंसर है वो है मैक्रोस्कोपिक फिनोमेना। तो इसका आंसर आपका हुआ फर्स्ट। अब आते हैं हम सेवेंथ के ऊपर, क्या आपका सेवेंथ क्वेश्चन क्या कहता है, ठीक है। ये भी एक इनकम्प्लीट स्टेटमेंट है जिसके अंदर आपको बोला हुआ है स्ट्रेटजी ऑफ अप्रोक्सीमेशन इन्वॉल्व। तो अप्रोक्सीमेशन जो होता है वो किस किस चीज को इन्वॉल्व करता है अपने अंदर, ठीक है। तो मैंने आपको बताया था अप्रोक्सीमेशन होता है, जैसे मैंने एक एग्जांपल के तौर पे आपको पाई बताया था कि पाई जो है वो होता है 3.1, बहुत सारी एंडलेस वैल्यू इसके पीछे चलती रहती है, 1 4 5 6 1 2 3, मतलब कभी भी कोई चीज रिपीट नहीं होती, हमेशा चलता रहता है पाई की वैल्यू। पर फिजिक्स कहती है कि आप एक सिग्निफिकेंट फिगर तक ले लो, मतलब एक डिजिट के बाद दो आप फिगर्स ले लो, सिग्निफिकेंट फिगर तक ले लो, तो आपका ये वाला पार्ट हो जाता है। तो एक बार आप सुनो मेरी बात, तो the strategies of approximation involves all the complexities of phenomena, पहला इसका ऑप्शन। दूसरा, extracting essential features of phenomena from its significant aspects, मतलब क्या सिग्निफिकेंट वैल्यू के एस्पेक्ट से ये फिनोमिना, इनका कहने का मतलब है कि जो भी आपकी बड़ी वैल्यू है उसमें से सिर्फ सिग्निफिकेंट फिगर आप एक्सट्रैक्ट कर लो, मतलब दो डिजिट तक आप एक्सट्रैक्ट कर लो, तो क्या ये सही है? तीसरा, आपका कहता है क्या ये strategies of approximation involves, third option qualitative thinking, मतलब आप सिर्फ जो भी आपके आंसर आए उसकी क्वालिटी चेक करो कि वो सही है या गलत, या लास्ट ऑप्शन है ऑल ऑफ दीज। तो इसका सही आंसर, ठीक है, आपको पता लग गया होगा कि इसका सही आंसर आपका जो है वो है ऑल ऑफ दीज नहीं, सिग्निफिकेंट फिगर। सिग्निफिकेंट फिगर जो है वहां तक आपको बोलती है कि अप्रोक्सीमेशन जब आप कर रहे हो तो आपको सिर्फ सिग्निफिकेंट फिगर देखना है। तो आपका सेवेंथ का ऑप्शन नंबर आपका क्या है, बी या सेकंड आपका ऑप्शन है। फिर आते हैं, ये जबरदस्त क्वेश्चन है, एट्थ क्वेश्चन बहुत ही सही क्वेश्चन है और काफी ज्यादा बच्चे इसमें गड़बड़ करते हैं। The scientific principle involves, the scientific principle involves in super computer is, जितने भी सुपर कंप्यूटर, सुपर कंप्यूटर क्या होता है जिनकी लाइटनिंग फास्ट स्पीड है, बहुत ज्यादा स्पीड है, अभी तो हम लोग तो सुपर कंप्यूटर यूज कर ही नहीं रहे, तो बोलते हैं the scientific principle involves in super computers, ठीक है। और आपके सामने चार ऑप्शन दिए हैं आपको, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन, थर्मोडायनामिक्स, सुपर कंडक्टिविटी और फोर्थ है एम्प्लीफिकेशन बाय पॉपुलेशन इन्वर्जन। आपको इन चारों के बारे में बहुत कम नॉलेज है और ये फिजिक्स का पहला ही चैप्टर है। तो मैंने आपको बताया था कि लास्ट क्लास में फिजिक्स ने आपको एक नॉलेज दी थी रॉक बुलेट ट्रेन के ऊपर। तो बुलेट ट्रेन के ऊपर आप ये याद रखना कि आपको मैंने बताया था कि आजकल सुपर कंडक्टिविटी बहुत चल रही है, सुपर कंडक्टर्स बहुत यूज हो रहे हैं, मतलब बहुत जो फास्ट होते हैं जिनकी लाइटनिंग स्पीड जितनी करंट होता है, तो जाहिर सी बात है सुपर कंप्यूटर्स सुपर कंडक्टिविटी पे काम करेंगे। बाकी जो आपको तीनों इसमें आप पता है, इसमें आपको एक मैं टिप देना चाहूंगा कि इसके अंदर आपको जो सबसे नोन फैक्ट लगे, देखो आपको नहीं पता कि यहां पर इंडक्शन का मतलब क्या है, यहां पर आपका इंडक्शन का मतलब क्या है, तो आप इसे नेग्लेक्ट करें। जब आपको इंडक्शन, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन पता ही नहीं तो आपको नेग्लेक्ट कर दिया। उसका दूसरा फिर आपको ऑप्शन दिया था थर्मोडायनामिक्स, तो थर्मोडायनामिक्स के बारे में आपने पहली बात पढ़ा नहीं। दूसरा आपको ये पता है कि थर्मोडायनामिक इंजन और हीट वीट के चक्कर से चलने वाली चीज है, तो उसको भी आप नेग्लेक्ट करो। थर्ड आपको सुपर कंडक्टिविटी दिया था, तो सुपर कंप्यूटर सुपर कंडक्टिविटी का ही लिंक भी हो रहा है, ठीक है। और फोर्थ आपको दिया था एम्प्लीफिकेशन ऑफ पॉपुलेशन इन्वर्जन, तो ये भी यूजलेस है। तो कई बार क्या होता है जो आपको सबसे नॉन फैक्ट पता हो, जो आपने वीडियोस देखी हो उसके हिसाब से जो सबसे नॉन चीज आपको पता है वही उसका आंसर होती है। तो बच्चों आपको इसका आंसर पता लगा कि इसका आंसर आपका है सुपर कंप्यूटर जो आपके लिंक है वो सुपर कंडक्टिविटी से लिंक है। और आपको टिप भी पता लगी होगी कि जो भी आपकी मोस्ट आपको सबसे ज्यादा सुनी गई बात होती है तो उस पर क्वेश्चन आने के चांसेस ज्यादा होते हैं। तो आपका एट्थ जो पार्ट है उसका आंसर आपका था थर्ड सुपर कंडक्टिविटी। उसके बाद आते हैं हम, एक स्टेटमेंट दे रखी है आपको, सही है, और आपको बताना है कि पर्टिकुलर जो आपको ये चारों स्टेटमेंट दे रखी है, मतलब चार स्टेटमेंट दे रखी है, उसमें से कौन सी सही स्टेटमेंट है। तो नाइन्थ क्वेश्चन आपका इस टाइप का है, which of the following statement is correct, which of the following statement is correct. First, the universal law of gravitation is an assumption और हाइपोथेसिस। मतलब यूनिवर्सल लॉ ऑफ ग्रेविटेशन है वो एक अजम्पशन है या फिर हाइपोथेसिस है। ये पहला पूरा हो गया कि या तो अजम्पशन है या वो हाइपोथेसिस है। अजम्पशन और हाइपोथेसिस एक ही बात होती है कि आपने कहीं ना कहीं उसको माइंड में बिठा रखा है कि ग्रेविटी हमें अट्रैक्ट करती है और बहुत सारी चीजों आपने इसके अंदर इमेजिन कर लिया हाइपोथेसिस का मतलब। सेकंड आपको दे रखा है universal law of gravitation can be proved, universal law of gravitation can be proved. Third, universal law of gravitation can be verified. और फोर्थ, बोथ वन एंड थर्ड। अब देखो आपको एक नया टाइप का ऑप्शन मिला है कि फर्स्ट और थर्ड भी हो सकता है। तो आपको चारों ऑप्शन में दोबारा बताता हूं। The universal law of gravitation is assumption, the universal law of gravitation can be proved, universal law of gravitation can be verified. तो आपको और फोर्थ ऑप्शन है both one and third. First और थर्ड कौन कौन से थे कि universal of gravitation is assumption and universal of gravitation is verified. तो आप अगर ध्यान से लास्ट आपने वीडियो देखी होगी तो आपको पता लगा होगा कि जो ग्रेविटेशन की थ्योरी थी ये प्रूफ नहीं हो पाई थी, इसे सिर्फ वेरीफाई कर लिया गया है क्योंकि उसने कुछ ऐसे फार्मूलाज दिए जो अप्लाई होने लगे, ठीक है, जो ऐसे फार्मूलाज दिए जो काम आने लगे, जिनको, जिनकी मदद से हमें रॉकेट चलाना, सैटेलाइट मोशन करना, ये सब पता लग गया, पर कभी ये ग्रेविटेशन थ्योरी प्रूफ नहीं हो पाई। तो प्रूफ वाला इसमें गलत है। तो चारों ऑप्शन में से फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ में से आप ध्यान से देखें तो सेकंड वाला बिल्कुल गलत है जो कि है ग्रेविटेशन लॉ इज प्रूव्ड, तो ये इसे हटा दो। अब बचा फर्स्ट जो है universal law is assumption and जो आपका थर्ड है वो है universal law of gravitation is verified. तो ये दोनों मुझे सही लग रहे हैं और ये दोनों सच में सही ऑप्शन है। तो आपका पता है फर्स्ट और थर्ड कैसे फोर्थ ऑप्शन में डाल दिया उन्होंने कि बोथ फर्स्ट एंड थर्ड। तो ये भी आपके इस टाइप के भी ऑप्शन होते हैं जिसमें एक से ज्यादा भी आपके ऑप्शन करेक्ट हो सकते हैं, जिसके लिए वो अलग से एक आपको फोर्थ ऑप्शन आपको मिला है। क्लियर है? अब आते हैं हम टेंथ पे। टेंथ जबरदस्त है, इसके अंदर आपको बोला हुआ है F G, F N, F W और एफ ई, मतलब force of gravitation, force of nuclear, force of weak nuclear, force of electromagnetic. तो इसमें से आपको ऑर्डर वाइज अरेंज करना है कि सबसे स्ट्रॉन्ग कौन सी है और सबसे वीक कौन सी है, सबसे स्ट्रॉन्ग कौन सी है और सबसे वीक कौन सी है। तो मैं आपको बता दूं सबसे वीक होती है ग्रेविटी स्ट्रेंथ के मुकाबले में, उसके बाद weak nuclear force first number पे ये, सेकंड नंबर पे ये, थर्ड नंबर पे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स, और फोर्थ नंबर पे न्यूक्लियर फोर्स। तो आपका जितने भी ऑप्शन शो हो रहे हैं आप देख लो ये वाला ऑप्शन कौन सा है, तो आपको पता लगेगा कि ये ऑप्शन सेकंड है। तो सेकंड ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है, जिसके मुताबिक ग्रेविटेशन फोर्स सबसे वीक है और सबसे स्ट्रांग कौन सी है, न्यूक्लियर फोर्स। आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। अगर आप अब ये क्वेश्चन जितने भी मैं दे रहा हूं वो करना चाहते हो तो एक बार वो टेबल जो मैंने लास्ट वीडियो में डाली थी उस टेबल को एक बार अच्छे से पढ़ लो। उस टेबल में क्या-क्या था वो अगर आपको सारा याद हो, क्योंकि मैंने उस टेबल के ऊपर लिखा भी था कि व्हाट शुड आई रिमेंबर, मुझे क्या याद रखना है इस चैप्टर में, तो वो चीजें याद रखने वाली थी, वो चीजें समझने वाली थी, तो उनको एक बार थोड़ा अच्छे से रिवाइज कर लो, फिर आपको सारे क्वेश्चन आने लगेंगे, ये मेरी गारंटी है। फिर आते हैं अगला क्वेश्चन जो है force which obey inverse square law. The force which obeys inverse square law. First option gravitational force, second option electromagnetic force, third option nuclear force और fourth option both first and third. तो आपको तीन ऑप्शन मिले हैं, gravitation force, electromagnetic force, nuclear force, या फिर फर्स्ट एंड सेकंड दोनों, मतलब ये भी और ये भी। इन चार ऑप्शन में से ध्यान से सोचो, इनवर्स स्क्वायर लॉ का मतलब क्या था कि force is inversely proportional to R square, मतलब जितना ज्यादा डिस्टेंस यहां पर जो आर या आप डी भी ले सकते हो, डिस्टेंस हम बढ़ाएंगे उतनी ही फोर्स कम होती जाएगी। तो ऐसा होता है ग्रेविटेशन के साथ भी और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक के साथ भी, दोनों के साथ होता है। न्यूक्लियर फोर्स में लाई नहीं करती, तो इसका आंसर ये दोनों नहीं बल्कि क्या है, fourth, both first and third. तो आपको समझ में आ रहा होगा कि क्वेश्चन किस टाइप के आते हैं इस चैप्टर में से। चलो अगला क्वेश्चन पे आते हैं हम लोग। अभी हमने इसे फिल कर देते हैं। नाइन्थ हमने जो क्वेश्चन करा था वो था ग्रेविटेशन से रिलेटेड, तो उसका आंसर था आपने फोर्थ किया। फिर आपने ये पढ़ा, इसका आंसर सेकंड था, और अब आपने इलेवेंथ क्वेश्चन किया, उसका आंसर आपका फोर्थ है, both first and second, fourth option. फिर से आपको एक स्टेटमेंट दिया और आपको बताना है कि इनमें से करेक्ट कौन सी है। Gravitational force is a weakest force, पहला option. Second option, electrostatic force is a weakest force, nuclear force is a weakest force और electromagnetic force is a strongest force. तो हम पीछे नीचे से स्टार्ट करते हैं फोर्थ ऑप्शन से। Electromagnetic force is strongest force, क्या ऐसा है? नहीं। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स जो आपकी है वो आपकी कहीं ना कहीं कहां होती है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स सेकंड नंबर पे आपकी होती है। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स कहीं ना कहीं आपकी सेकंड नंबर पे आपकी होती है, याद रखना।
और अब मुझे बताओ कि क्या ये सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट हो सकती है? सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट तो न्यूक्लियर है, तो लास्ट वाला ऑप्शन गलत हो गया। सेकेंड लास्ट ऑप्शन कहता है nuclear force is weakest force, ये तो बिल्कुल ही गलत है, न्यूक्लियर फोर्स सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट होती है। उससे ऊपर आपके electromagnetic force is a weakest force, नहीं, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स सेकंड नंबर पे है। तो पहला ऑप्शन कौन सा है? Gravitational force is a weakest force, और ये दिख भी रहा है, तो बहुत आसान था, इसे आप टिक करें और इसका आंसर आपका आएगा कहीं ना कहीं फर्स्ट। अब आते हैं हम थर्टीन क्वेश्चन पे। Choose the correct statement, choose the correct statement. Strong nuclear force are independent of charges, strong nuclear force are charge independent, weak nuclear force are charge independent, gravitational force are charge independent, या ऑल ऑफ दीज। तो मैं आपको बता दूं, चार्ज जो होता है ना सिर्फ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स में होता है, इसी में इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स में प्लस माइनस एस टाइप का चार्ज रहता है, बाकी किसी में चार्ज नहीं होता। तो आप सोचो पहला ऑप्शन भी बिल्कुल सही है, strong nuclear force are charge independent, strong nuclear force में चार्ज नहीं होता। Weak nuclear force is also a charge independent, gravitational force is also a charge independent. तो इसका आंसर क्या हुआ सोचो, yes fourth, all of these. तो इसका आंसर आपका है फोर्थ। फिर आते हैं हम क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पे, choose the correct statement. Again आपको एक स्टेटमेंट दी है, मतलब इस चैप्टर में से स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन ज्यादा आ रहे हैं। तो gravitational force are attractive force, gravitational force are attractive force, nuclear force are attractive force, electromagnetic force can be attractive as well as repulsive, या ऑल ऑफ दीज। मतलब ग्रेविटेशनल फोर्स अट्रैक्टिव होती है सिर्फ, हाँ ग्रेविटेशनल फोर्स अट्रैक्टिव होती है, हमेशा दो मास एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं। न्यूक्लियर फोर्स अट्रैक्टिव होती है, हाँ दो प्रोटॉन्स हमेशा अट्रैक्ट करते हैं, ये दोनों सही हैं। तीसरा electromagnetic force can be attractive as well as repulsive, ये भी सही है। पॉजिटिव पॉजिटिव हो तो अट्रैक्ट हो, रिपेल होगा, और पॉजिटिव नेगेटिव होगा तो रिपेल होगा। तो सारे ऑप्शन सही लग रहे हैं, तो इसका भी आंसर कहीं ना कहीं फोर हो गया। यार ये तो ज्यादा ही कुछ फोर आ रहा है। Choose the correct statement, choose the correct statement. आप ध्यान से पढ़ना बहुत जरूरी है, बीच बीच में मैं भी कहीं ना कहीं पढ़ने में इधर उधर हो रहा हूं क्योंकि मेरे को आपको भी बोलना है, बट आप जब पढ़ेंगे तो बहुत ध्यान से इसको पढ़ना पड़ेगा आपको। ये वाला क्वेश्चन ध्यान से सुनना, स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और सबसे ज्यादा यही क्वेश्चन आया था। तो strong nuclear force is
Hundred time.
of electromagnetic force. अच्छा मैं एक सारी आपको बता देता हूं केस क्या है। कहते हैं कि स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स, मतलब strong nuclear force Hundred times of electrostatic force. अच्छा, स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स इज 10 की power 13 times weak nuclear force. Very good. Strong nuclear force is 29 times stronger than gravitational force. Strong nuclear force is equal to 29 times, sorry 39 times बोला है इन्होंने ग्रेविटेशनल फोर्स। यार ये तो सारे सही हैं। यस, क्योंकि ये 10 की पावर 39 होता है तो ये 10 की पावर 37 होता है। ठीक है, बहुत सही बता रहे हो। इसमें अगर हम ऐसे मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये भी 39 हो जाएगा, 39, वेरी गुड। ये होता है 10 की पावर 39 और ये होता है 10 की पावर 26। दोनों में डिफरेंस कितना है? 13 का डिफरेंस है, वेरी गुड। और इन दोनों में जहां ये 1 न्यूटन होता है, ये वहां 10 की पावर 39 होता है, तो ये तो 10 की पावर 39 ही है, ये ट्वेंटी थर्टी सेवन होता है, इसमें 100 मल्टीप्लाई करोगे 39 आ जाएगा, ये 26 होता है, इसमें 13 मल्टीप्लाई करोगे ये आ जाएगा, और तो 1 होता है, 1 में पूरा का पूरा 10 की पावर 39 मल्टीप्लाई करने का पड़ेगा तो ये आएगा। तो सारे ऑप्शन इसके बिल्कुल करेक्ट आंसर्स हैं, तो आपको इसका भी आंसर क्या लिखना पड़ेगा, फोर्थ ऑप्शन पे जाना पड़ेगा। ओहो, अब आते हैं which scientist is verified, is verified and give hypothesis. तो किस किस साइंटिस्ट ने वेरीफाई किया था और हाइपोथेसिस दी थी अपनी? तो which scientist is verified with hypothesis. तो कौन से ऐसे साइंटिस्ट थे, अभी हमने जस्ट बात की, वो कौन थे? चलो मैं आपको पहले ऑप्शन बता देता हूं। Sir J C Bose, Albert Einstein, Isaac Newton, sir C V Raman. तो आप मुझे बताओ, जे सी बोस के बारे में आपको अभी नहीं पता, सी वी रमन के बारे में नहीं बता दूं, वैसे बता दूं जे सी बोस बहुत ही अच्छे साइंटिस्ट थे, उन्होंने सबसे पहले वायरलेस सिग्नल भेजे थे इंडिया से, तो ये साइंटिस्ट बिल्कुल कूल थे, प्रूव्ड थे। एल्बर्ट आइंस्टाइन प्रूव्ड थे, पर आइजैक न्यूटन सिर्फ वेरीफाइड थे और उनका सिर्फ ग्रेविटेशनल थ्योरी जो है, ठीक है, अभी तक वो प्रूफ नहीं हुई, वो जस्ट एक वेरीफाइड थ्योरी है और हाइपोथेसिस के साथ है। तो इसका आंसर है आइजैक न्यूटन। वेरी गुड, आप लोगों को अगर ये याद रहा हो तो बहुत जबरदस्त है। तो इसका आंसर अब थर्ड हुआ है, काफी देर बाद कोई आंसर थर्ड आया है आपका। चलो अब आते हैं हम हमारे सेवनटीन्थ क्वेश्चन पे, जो क्वेश्चन कहता है हमें choose the correct statement, choose the correct statement. फिर से एक statement, Gravitational force is a central force, electromagnetic force is a central force, nuclear force is a non central force, या ऑल ऑफ दीज। फिर से मैं आपको इस टेबल पे लेके जाऊंगा और आपको बता दूं ग्रेविटेशनल और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स सेंट्रल फोर्स होते हैं और न्यूक्लियर फोर्स सेंट्रल फोर्स नहीं होती। तो आप एक बार वीडियो में जरूर देख लें कि कौन सी सेंट्रल फोर्स है और कौन सी सेंट्रल फोर्स नहीं है, ठीक है। तो आपको पता लगेगा ग्रेविटेशनल फोर्स सेंट्रल फोर्स है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स सेंट्रल फोर्स है। सेंट्रल फोर्स क्या होती है कि दो जो सेंटर टू सेंटर लगे, तो इसका आंसर है ऑल ऑफ दीज, क्योंकि ग्रेविटेशनल है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक है और न्यूक्लियर फोर्स नहीं है, और तीनों ही आंसर सही है, तो इसका आंसर है ऑल ऑफ दीज। अब आते हैं हम एटीन्थ क्वेश्चन पे। ये यार थोड़ा ध्यान से देखना क्योंकि ये मीडियम डिपेंडेंट क्वेश्चन है। चूज द करेक्ट स्टेटमेंट, फिर से स्टेटमेंट, यार इस चैप्टर में से कितने स्टेटमेंट के क्वेश्चन आएंगे। Gravitational force is not affected by medium या inverting medium, not affected by. Electromagnetic force is affected by inverting medium. Nuclear force does not obey inverse square law, ठीक है, थर्ड ऑप्शन तो बिल्कुल सही है, new, nuclear force inverse square law, आपका इनवर्स स्क्वायर लॉ फॉलो नहीं करता। ग्रेविटेशनल फोर्स मीडियम पे नहीं डिपेंड करता और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स मीडियम पे डिपेंड करता है, ये भी मैंने टेबल में बताया और इसके भी सारे ऑप्शन सही है, तो फोर्थ आपका आंसर इसका सही है। आई होप आपको याद रहा हो ये तीनों बातें। थोड़ा सा ये टफ क्वेश्चन था बाकी सबसे। अब आते हैं हम नाइनटीन्थ क्वेश्चन पे। अब बहुत थोड़ा सा टाइम आपके पास है और समझने के लिए चूज द करेक्ट स्टेटमेंट। फिर से आपको एक स्टेटमेंट कहते हैं रेंज। अब आपको रेंज पे आ गया कि किसकी कितनी रेंज होती है, ठीक है। तो एक बार जरूर आप रेंज के ऊपर देख ले वीडियो को कि रेंज किसकी क्या थी। तो मैं आपको बता दूं कि रेंज जो है स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स की इन्होंने दे रखी है 10 की पावर माइनस फिफ्टीन, वीक न्यूक्लियर फोर्स की इन्होंने दे रखी है 10 की पावर माइनस सिक्सटीन और ग्रेविटेशनल और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स की इन्फिनाइट दे रखी है। तो मैं बता दूं स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स की होती ही 10 की पावर माइनस फिफ्टीन है, वीक न्यूक्लियर की होती ही 10 की पावर माइनस सिक्सटीन है, और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक की और ग्रेविटेशनल की दोनों की इन्फाइनाइट होती है। इसका भी आंसर ऑल ऑफ दीज। और अब आते हैं लास्ट आपके क्वेश्चन पे, फिर से choose the correct option. Gravitational force is conservative, electromagnetic force is conservative, nuclear force is non conservative या ऑल ऑफ दीज। टेबल में यार ये भी है और इसके अंदर फोर्थ आंसर है। इसका आंसर मैं नहीं बताऊंगा क्योंकि अगर आपने टेबल में ध्यान दिया हो तो आपको मैंने बताया था कि कंजर्वेटिव फोर्स ग्रेविटेशनल और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स होती है, न्यूक्लियर फोर्सेज नहीं होती।
तो हमारे सारे क्वेश्चन तो हो गए, पर हमें अब पैटर्न और टिप्स क्या पता लगी। टिप्स हमें ये पता लगी कि जो आपको ज्यादा याद रहने वाली, जो चीज आपने ज्यादा सुनी होती है, तो कई बार वही आंसर होती है, पहली टिप। दूसरा, आप कभी भी जिगजैग पैटर्न में नहीं चल सकते कि हाँ यार वन टू फिर मैं फोर फिर थ्री फिर टू ऐसे चलूं। कुछ लोग बच्चे इस तरीके से आपका क्या करते हैं, हिट एंड ट्रायल करते हैं। पर अगर आप ध्यान से देखो तो क्या कहीं ऐसा मेथड बन रहा है, फोर ज्यादातर ऑप्शन फोर फोर थे, कई बार ज्यादातर ऑप्शन टू टू होते हैं, कई बार ज्यादातर ऑप्शन वन वन होते हैं। तो आप कब ये मत सोचो कि मैं जिगजैग पैटर्न में चलूं। कई बार है ना बच्चों के साथ सबसे बड़ी गलती जो होती है वो टिप नंबर थ्री में मैं बताता हूं। बच्चे सोचते हैं यार बार बार answer D D D D आ रहा है तो कुछ लोचा कर रहा हूं, कुछ मैं गलती कर रहा हूं। तो पर आप खुद सोचो कि ज्यादातर आपको कंफ्यूज करने के लिए आंसर एक ही हो रहा होता है। कई बार मैंने बहुत सारे एंट्रेंस दिए जिसमें आंसर मैक्सिमम बी होता है, बी बी बी, तो ज्यादातर बी आंसर होता है। बहुत बार ऐसा हुआ कि ज्यादातर डी था, और एक बार तो मेरे साथ ऐसा हुआ कि लगातार सारे आंसर मतलब टेन ऑप्शंस डी थे, और वो मैंने घर पे आके जब चेक किए तो वो डी ही थे। तो आपको कंफ्यूज करने के लिए कई बार एक ही पैटर्न दे रखा होता है, ठीक है, ताकि बच्चा कोई जिगजैग फॉलो करे तभी वो क्लियर ना हो पाए। और ब-, जो बच्चा कॉन्फिडेंट नहीं है, क्योंकि कॉन्फिडेंट होना बहुत जरूरी है, वो भी ये गलती कर देता है कि पैटर्न बनाने के चक्कर में वो कहता है यार बार बार एक ऑप्शन नहीं हो सकता है। और इस लाइन में आप रो में देखो, आउट ऑफ टेन सिर्फ दो ऐसे आंसर्स थे जो अदर देन डी ऑप्शन थे। तो ये आपकी टिप नंबर थी फोर। और फोर्थ टिप कि आपको ये जानना है कि एक टॉपिक को कैसे हम एक क्वेश्चन से रिलेट करते हैं, एक टॉपिक को एक क्वेश्चन से कैसे रिलेट करते हैं। तो ये लोग वो आपको इस क्वेश्चन से समझ में आया होगा जब इन्होंने बोला होगा कि आपको जब रेंज बता दी, इन्होंने आपको बता दी थी कि स्ट्रेंथ क्या होती है, हमें पता थी कि टेन की पावर थर्टी नाइन होती है स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स की, हमें पता लग गया था कि टेन की पावर ट्वेंटी सिक्स होती है वीक न्यूक्लियर फोर्स की। और अगर इन दोनों में लिंक बनाना है तो उन्होंने क्या कर दिया कि strong nuclear force is ten to the power thirteen times of weak nuclear force. तो अगर हम इसे देखते हैं कि टेन की power thirty nine is equal to ten की पावर थर्टीन ट्वेंटी सिक्स, और अगर ये देखें तो ये प्रूफ हो रहा है, तो आप लेफ्ट साइड और राइट साइड को इक्वल करके भी देख सकते हो, बस ये ना करो कि हमेशा आप हिट एंड ट्रायल करो। क्लियर है? तो ये आपके ट्वेंटी क्वेश्चंस थे, और कुछ और क्वेश्चन भी है जो इस चैप्टर में से आ सकते हैं, वो होते हैं इस टेबल के ऊपर, जो आपको स्क्रीन पे टेबल दिख रही है। बस इसमें क्या होता है, बहुत सारे साइंटिस्ट का नाम दे रखा है और वो साइंटिस्ट किसको, किसने क्या इन्वेंट किया ये बता रखा है। तो अगर आपके पास जब भी फ्री टाइम हो, जब आपको मन ना हो किसी चीज को पढ़ने का और ऐसे ही देखने का मन हो कि इस साइंटिस्ट ने क्या डिस्कवरी की थी, तो आप ये भी पढ़ सकते हैं। ये टेबल बेस्ड क्वेश्चन होता है, ये तो डायरेक्ट क्वेश्चन होता है, सीधा क्वेश्चन होता है कि किसने आपकी फ्लूइड्स की थ्योरी दी, तो आर्किमिडीज ने दी वो, ठीक है। किसने आपके सिग्नल्स का इन्वेंशन किया? तो वो आपके किसने किया? बोस ने किया, आपके जेसी बोस ने। तो ये आपको याद रखना होता है कि एक लास्ट आप जब भी फ्री बैठे हो तो ये टेबल कर लो, पर मैक्सिमम आपको यही बीस क्वेश्चन मिलेंगे, ठीक है। आई होप आपको समझ में आया हो, और ऐसी वीडियो को देखने के लिए प्लीज़ आप सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, और हो सके तो अच्छे से यार दोस्तों में अपने शेयर करो इस वीडियो को, ये इन्फॉर्मेटिव वीडियो है। Bye bye.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.